ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आप सभी को कार्तिक पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। कार्तिक पूर्णिमा कब पड़ने वाली है वो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। कार्तिक पूर्णिमा के दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में गंगा स्नान करने का, डुबकी लगाने का बहुत बड़ा महत्व होता है। इस दिन भगवान विष्णु, लक्ष्मी माता प्रसन्न होती हैं। जो जातक सुबह सुबह गंगा स्नान करता है, दीपदान करता है और दान पुण्य करता है। गंगा स्नान करने से जो होता है कि आपकी जो रोग हैं, जो आपकी परेशानियां हैं आपके जीवन में, वो सभी नष्ट होते हैं और सुख शांति समृद्धि आती है आपके घर पर। तो कार्तिक पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त है। कार्तिक पूर्णिमा जो प्रारंभ हो रही है वो 18 तारीख को हो रही है, सुबह दोपहर में ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर, और जो ये समाप्त हो रही है वो 19 तारीख को शुक्रवार को दोपहर दो बजकर पच्चीस मिनट पर। इसीलिए कार्तिक पूर्णिमा 19 तारीख की मनाई जाएगी। 19 तारीख को सुबह सुबह आपको ब्रह्म मुहूर्त में करना है गंगा स्नान। अब मैं आपको बताऊंगी कि घर पर आप दीपदान कैसे कर सकते हैं, जैसे कि हम गंगा जी में जाकर या फिर किसी पवित्र जल सरोवर में दीपदान करते हैं, वो अगर आप नहीं जा पा रहे हैं तो आप घर पर कैसे कर सकते हो। सबसे पहले एक चौक पूर कर आपको यहाँ पर एक बड़ा पात्र रखना है। आपके पास घर में आटा गूंथने की परात हो तो आप उसमें भी डालकर पानी और उसको पवित्र कर कर उसको गंगा जी जैसा बनाकर अपने मन में सोचकर उसमें दीपदान कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा आप गंगा जल भी मिला लें और इसमें अब थोड़ा सा हम हल्दी मिलाएंगे, थोड़ा सा सिंदूर या फिर आप रोली मिला सकते हैं और थोड़े से चावल या फिर आप तिल दान करते हैं वैसे तिल डाल सकते हैं इसमें, और थोड़े से पुष्प डाल दें और हम इसमें अब दीपदान करेंगे। दीपदान करने के लिए आप कोई भी पवित्र पत्ता ले सकते हैं, जैसे पान का पत्ता है, आम का पत्ता है, पीपल का पत्ता है, कोई भी पत्ता आप इसमें डालकर यूज़ कर सकते हैं। कुछ भी ना हो तो आप कागज़ का दोना भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें जो डाल दिया है थोड़ा सा हल्दी, सिंदूर और थोड़े से तिल के दाने, और इसमें चारों तरफ से हम अपने पात्र को टीक देंगे। अच्छी तरीके से यहाँ पूजना है हमें। तो जो भी हम ये काम कर रहे हैं ये हमें सुबह सुबह करना है ब्रह्म मुहूर्त में, तो इसका बहुत ज़्यादा पुण्य मिलता है। तो ये जो परात है, मेरी प्लेट है, वो थोड़ी सी बड़ी है तो मैंने 7 टीके लगाए हैं। अगर आपके पास छोटी है तो आप 5 जरूर लगाएं। 5 7 11 ये शुभ अंक होते हैं, तो इस तरीके से आप इनको टीक दें। अब मैं यहाँ पर आम के पत्ते में दीपदान करूँगी। अगर आपका पत्ता बड़ा है तो आप 5 कर सकते हैं, नहीं तो आप 1 भी कर सकते हैं। और जब आप दीपदान करें तो साथ में नैवेद्य और मिठाई और फल जरूर रखें। थोड़े से तिल हमने यहाँ डाल दिए। हमारी अब ये गंगा कुंड बन गया है। तो अब इसमें हम अब पूजन शुरू करते हैं। तो आ, मैं पत्ते पर कर रही हूँ और आप कैसे भी अपने तरीके से कर सकते हैं, बस वो चीज़ तैरनी चाहिए तो आपकी यहाँ पर दीपदान हो जाएगा। मन में आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः और लक्ष्मी माता का मंत्र जरूर बोलते रहना है। आपके सभी कार्य होते हैं इससे पूरे साल भर का आपको यहाँ फल मिलता है। अगर आप कार्तिक पूर्णिमा पर बहुत अच्छी तरीके से ब्रह्म मुहूर्त में स्नान कर कर आप दीपदान करते हैं, दान पुण्य करते हैं, ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं तो बहुत ही शुभ होता है। और दीपदान दियों से कैसे करना है वो मैं वीडियो पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, अगर आप नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर। अब इस तरीके से कोई ऐसी आपके पास कटोरी हो पीतल या तांबे की, तो वो भी तैरती है। ये देखिए ये तैरती है, पर बहुत सारे लोग पत्तों पे करते हैं, वो ज़्यादा शुभ माना जाता है, इसलिए मैं यहाँ आम के पत्ते पर कर रही हूँ। अगर आपके पास पीपल का पत्ता या पान का पत्ता है तो उस पर भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ही शुभ होते हैं। तो अब ये देखिए मैं इस तरीके से एक आम का पत्ता तोड़ लिया, इसको धो कर साफ़ कर लिया है और अब इस पर हम एक बाती रखेंगे। आप जो तेल या घी आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं जो आपके पास हो, घी का हो तो सबसे अच्छी बात होगी। तो इस तरीके का का, कागज़ का प्लास्टिक का कप हो आपके पास तो इसमें भी कर सकती है, ये भी तैरता है बहुत ही आसान तरीके से। तो अब इसमें हमने थोड़ा सा मिठाई रख दी है, नैवेद्य रख दिए हैं, क्योंकि हम यहाँ गंगा जी को अर्पण करेंगे सबसे पहले प्रसाद भोग, और यहाँ पर हम फूल अर्पण करेंगे उनको। और यहाँ पर अब हम अपने पत्ते को जो है उसको टीक देंगे और दिया लगाएंगे। दिया अगर आप पांच रख सकते हैं तो आप ज़रूर रखें। जो केले की छाल होती है, केले की छाल पर भी आप कर सकते हैं, तो उस पर एक साथ पांच आप रख पाएंगे, तो वो भी आप कर सकते हैं। जो भी सुविधा हो आपके आसपास हो वो आप ज़रूर कर सकते हैं। तो अब इसे पत्ते के ऊपर हमने दिया रख दिया है। ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पर पांच टीके लगा लिए लगा लिए हैं अपने पत्ते पर और इसमें दीपक को प्रज्वलित कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा हम पानी को सहारा देंगे, थोड़ा सा हिलाएंगे, जिससे कि आप समझ लिए कि ये आगे की तरफ बढ़ रहा है। उस तरीके से जितना दूर जाएगा उतना ही अच्छा होगा। डुबकी लगाना इसलिए ज़रूरी होता है जिससे कि आपकी साल भर की जितनी भी बुराइयां हैं, आपकी दोष हैं, आपके पाप हैं, वो सभी नष्ट होते हैं और आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि आती है, एक नया जीवन मिलता है और वैकुंठ की प्राप्ति होती है। अगर कार्तिक मास में आप भगवान विष्णु की आराधना करते हैं, दीपदान करते हैं, गंगा स्नान करते हैं। पर अगर आप नहीं जा पा रहे हैं तो घर पर ही आप थोड़ा सा पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर भी स्नान कर सकते हैं। बस ब्रह्म मुहूर्त का बहुत ज़्यादा महत्व होता है सूर्योदय से पहले। तो इस तरीके से भी आप अलग अलग पात्र में दीपदान कर सकते हैं। घर पर भी आप सभी चीज़ें जलाकर, दिए को जलाकर अलग अलग जगह पर रख सकते हैं, जैसे कि कोई भी पवित्र पौधा हो आपके पास। अब हम पानी से आचमन कर देंगे और हमारे यहाँ दीपदान पूरा हो गया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए जिससे सभी का लाभ हो। और कोई भी आपके मन में क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।